जैन फ्रेंट्स कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ सब अच्छे होंगे स्वस्त होंगे तो आज है संडे क्योंगे और आपके कुछ कुश्चन लिए हैं उनका जवाब दता हूँ वो सभी काम आएंगे इसमें पैराइसर से भी रिलेटेट सवाल हैं क्लर्क से भी भी रिषय क्लर्ण दोन कि अगरा पैरेसीमेंट में तो आपके लिए पेराइसर में जाना आसान वह जाता है लेकिन आप अदर में और वहाँ के दुरूर्देट में पैराइसर मनना जाते हैं तो यह बहुत ही मुश्कल चीज़ें असंब महुल तो खैर वेकिनसी आते हैं पराइसम और तो आपका SU फिर आपको भेशते हैं वहाँ पर आपकी योग गता की अधार पे और आपको फीजिकल फिट्नेस के अधार पर और पराइसमपने सारे ट्रेड होते हैं कहीं आप लोग recipients होता यह नहीं होता है तो एक आर्मी है वो बहुत है नेक्स्ट कुस्टिन बोचते हैं विकास आजन यह बोलते हैं सर आइम फ्रॉम माचल प्रदेश आइब यूट्व चैनल माइक्विशन इस आई रीडिन टौल्थ क्लास एंड आर्ट सब्जेक्ट इंग्लिज हिंदी पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट हैं आइम इस मैं और कहली के लिएंटॅन आपकोमर्स और इंग्लिज यान के आपको मैंटॉम्ज इट होना आनिवार है तो यहां पर मुझे आपकी नहीं मेहत दिख रही है नहीं आपका एकॉंट्स कोई सब्जेक्ट दिखाई दे रहा है तो ब्रो इसमें बोला जाओंगा कि ये चीज़ कलर के लिए इलिजवेल नहीं है अब लेते हैं नेक्स्ट कोशन बुच्छन परी सर यूएन पीस कीपिंग मिशन पर जाने के लिए इंडियन आर्मी सोल्डर किस बेस पर सेलेक्ट होते हैं मेरी बेन सब्दों के दोरा इसलिए मतलब एक वेंग के दोरा इसलिए बता रहा हूं कि इस चीज़ पर खुल के नहीं ही बोल सकता क्योंकि एजा सेक्यूरिटी रिजन लेकिन यह बोल रहा हूं कि आपकी आउटस्टेंडिंग परफॉर्मेंस होनी से तब जाकि आपको यूएन मिश जो बड़ा ड़न जाती है वह बहुत जबरदस्त काम करती है और उसी काम की वज़े से ओनको ये मिश्यन जाने का मौका मिलता है आसा करता हूं आप समझगी होंगी चलिए लेते हैं नेक्स कुचिंट और हैक्रिस ब्रामन यह बोलते हैं सर मिजिशन वालोग पोस्टिंग अलग-अलग होती है। यह बस-एक सेंटर में ही रहते हैं, कि मेरे भाई मिजीशन क्यों लेकर डिटल की जानकारी आपको आइ बटन में मिल जाएगी, साइद पर मिजीशन की जानकारी सरे यह झाल जार सकते हैं Mag valuation में आप 3 टाइबसे जा सकते हैं एक जा सकते हैं जिसको आपणी आदुनीक Band है हमारा जिसको हम нам understand जिसको आर्मा में Jazz Band बोला जाता है पो उसमें आप Soldier GD के मादियम से जाते हैं उसमें सारी चीज़े होती है Guitar, आपका Congo, Casio और जो जो भी पोस्टिंग उनकी सेंटर में रहती है और सेंटर से बाहर वो लोग नहीं जाते तो यहनिकी मीजिक में आप तीन तरीके से आ सकते हैं एक आपका जाज़ बेंड दूसरा आपका पाइप बेंड तीसरा आपका ब्रास बेंड तो पाइप बेंड वाला बंदा भी अगर हर जो डाउट था क्लियर हो गया होगा आप वीडियो देखना आपको उसमें और पूरी जानकारी अच्छी से मिल जाएगी चलिए नेक्स्ट कोशन लेते हैं निशांत का यह बोलते हैं सर एसी सी के लिए टेंथ ओयं ट्वल्थ में गुड परसेंटेज चाहिए होती है क्या ह क्या कम परसेंटेज वाले भी टेस्ट दे सकते हैं और इसका प्रोडूशर क्या होता है सर प्लीज रिपलाई वेरी कंफ्यूज मेरे बाई अगर आपको एसी सी कमिशन देना है तो उसके लिए सर्व यही होती है कि आप्टर जॉइनिंग इंडियन आर्मी आपके पास में 28 साल तक का वक्त होता है 28 साल और तीन मौके मिलते हैं अगर उसमाप सेलेक्ट हो जाते हैं तो आप डियक्ट आई में जाते हैं जहां बारती सेना के दिगारी बन जाते हैं और उसके लिए ऐसा कोई क्रेटेरिया नहीं कि 10 परसेंट यह 12 में इतने परसेंट आप सिंपल से अ पर मुझे इंगली सब्जेक्ट में ग्रेस लग गया है क्या मैं ट्रेट्समेंट बरती देख सकता हूं बिल्कुल मेरे भाई आप ट्रेट्समेंट की बरती देख सकते हैं ट्रेट्मेंट में भी आपके दो डो टाइप से बरती होती है एक होती है ट्रेट्मेंट पास एक ह ट्रेट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्स में लिए प्राइग दोटी आफ वी बटन में जाकर जरूर देखना आपको इसका लिंक भी डिस्कृश्चिन में मिल जाएगा तो आप 10th pass करके अगर grace भी लगा है तो no problem, overall 33% होना चीए आप 10th pass treatment भी apply कर सकते हैं चलिए next question ये बोलते हैं, विकास दास, सर अगर किसी person को 10th class में 43% मिले पर उसके 12th arts without math में 67% है, तो वो army में AJGD जोइन कर दकता है, नहीं bro अगर उसके 10th में 45% नमबर नहीं है, तो वो बंदा soldier GD इंडियन आर्मी में जोइन नहीं कर सकता है, लेकिन हाँ इंडियन आर्मी का second line of defense जिसको हमकी territorial आर्मी के नाम से जानते हैं, उसमें ऐसा जरूर है कि आप अगर आप मान लिया जाए, आपके 10th में 45% नमबर नहीं बने हैं, तो आफ्टर 12th आप TA के थुरू आप soldier GD में जा सकते हैं, वहाँ जहां की एक क्रेटरिया 45% वाला खतम हो सब्सक्राइब कर सकते हैं, चलिए next question, और यह बोलते हैं, प्रिया लोट, यह बोलते हैं, नमस्का सर जी, जहिन सिस, मैंने डिप्लोमा in Ayurvedic pharmacy करा है, तो सर मैं आर्मी में आयर्मी के लिए पोस्ट है, क्या प्लीज रिप्लाइए मी सर जहिन, मेरी बेंड मैं आपको पतान स्टेंड या फार्मा ट्रेट्स के बंदे बरते होते हैं, तो उसमें Ayurvedic का कोई भी चीज नहीं होता, बस Ayurvedic हम लोगे के नॉर्मल योगा के दोर पे करते हैं, लेकिन उप्चार के मामले में, इंडिन आर्मी में Ayurvedic का कोई उप्चार अभी तक तो नहीं है, या इस ट काम कर सकते हैं क्या, और सर आर्मी जीडी में कौन-कौन सा वर्क होता है, तो निशानत आर्मी जीडी यानि की जिसको की हम बोलते हैं सेना में, मला जैसे T20 का तापड़ तो बल्लेवाजना तो वो Soldier GD होता है, उसका बहुत एक्टिव रोल होता है, Soldier GD है काम फ्रंट बले बंदे का ही होता है, तो जीडी को लेकर आप ये वीडियो देखना पूरी जानकार ये है, आपको सारे डाउट्स के लिए हो जाएंगे, यानि कि सोल्जर बेनिफिट्स ऑफ सोल्जर जीडी इन इंडिन आर्मी एक ये और दूसरा जीडी के बारे में आप जान लेना, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, चलिए अगला कुश्यन, और ये बोलते हैं सूरज, बोलते हैं सर टीए आर्मी के सोल्जर एक्जाम दे सकते हैं क्या, और क्या टीए सोल्जर का लिसेंस एडिवेट बनता है क्या, प्लीज रिपला है, बिल्कुल बनता है ब्रो, और आर्मी से अगर ACC आप दे सकते हैं, तो आप TA आर्मी से भी ACC के एक्जाम दे सकते हैं, इसमें कोई भी डाउट नहीं है, अब नेक्ट कुश्यन है, मैस का ये बोलते हैं सर धर्म गुरू और टेक्निकल को पराइसेप में, ऐसे बैलाउंस मिलता है क्या प्लीज सर जरूर क्य इसमें पराइसेप जरूर क्या आएसेप में रखना पयार्मी सा सरुना माइसेप सर देरर टेर अर्मी में मिरी असी रणिंग है, और मैं TA army की तयारी कर रहा हूं मेरी running का timing 5 minute 5 second आ रहा है तो क्या हमें 30 age वालों के साथ दोड़ देख सकता हूं क्या और relation certificate का क्या benefit मिलेगा बिल्कुल बिल्कुल बेनिफिट मिलेगा इसको लेकर गलक्से वीडियो बनाऊंगा कि तयार्मी में अगर आर्मी के कोई रिलेशन सेट पर लेकर बनाऊंगा लेकिन आपको बताना चाहूंगा कि जो एसके अकॉर्टिंग जुरूर दोड़ाते हैं तो एसके अकॉर्टिंग ही running में भी और कॉंपिटिशन बहुत ज़्यदा हो जाता है तो इसलिए जो आपका पांस सेकिंड आपका टाइमिंग आ रहा है ब्रो उसको थोड़ा कम करो उसको 440 और बहुत ज़्यदा 440 करोगे तभी उस दिन आपकी फाइनल दोड़ होगी तब आप 450 तक में आप आओगे तो आप ब्रो एक तो आपका बर्ट सेटिफिकेट होगा एक आपके फादर का डिक्चाज बुक रिक्वाइर्मेंट होगा और अपना आधार गार्ड लेके आप अपने नजदी की जिला सेलिक कल्यांट बोड में जाएं वह आपको पुरा प्रोसेस आसान माज़ान समझाएंगे सा अब्द्र पूछने की बात ही नहीं है तो सिंबल सा लोजिक है कि जिसको भी डिस पर जाना होता है वह जा सकता है आरमेंट के बाद में कोई प्रोबलम नहीं जा सकते हैं तो अज मैंने कोशिश की है आप लोगों के जो कुशनों का जवाब देने की लेकिन फिर भी बहुत पे कोई कुशन नहीं ले पाया समझना कि आपके कुशन का वीडियो आने वाला है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिंग जै बारत वंदे वादरम बारत बाता की जै दोस्तों सबस्क्राइब कीजे एक्सार्मी सोल्जर को डिफेंस की सबसे सटिक और सबसे आसान बासा में जानकारी के लिए साथी बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोडिफिकेशन सबसे जल्द मिलें